इसरायल और हमास के बीच जारी जंग को करीब साथ महीने से ज्यादा का वक्त बीच बीच में सीज फायर के नाम पर जंग रोकी तो जाती है लेकिन एक बार फिर से हमले का दौर शुरू हो जाता है एक बार फिर से इसराइल की ओर से गाजा के रफा शहर पर हमला बोला गया हमले में करीब 45 लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी है और इस हमले के बाद इसराइल की पूरी दुनिया भर में निंदा हो रही है क्योंकि जंग में ज्यादा तर नुकसान आम लोगों का होता है रफा शहर में अभी तक कोई भी हमला नहीं हो रहा था लेकिन 26 मई को रफा की ओर से इसराइल पर किये के हमले की अब जवाबी कारवाई हो रही है इसराइल तो एक ओर दावा कर रहा है कि उसकी जवाबी कारवाई में कोई भी आमनागरिक को नुकसान नहीं पहुँचाये गया है इसराइल का कहना है कि हमास के आतंकी रफा शहर में मौचूद हैं जिसकी वज़े से सैन कारवाई और हवाई हमले किये जा रहे हैं इसराइल के इस हमले के बाद अब दुनिया भर में All Eyes on Rafa नाम का ट्रेंड शुरू हो चुका है दुनिया भर के बड़े सितारे, बड़े मॉडल, साथी साथ कई बड़े खिलाडी अब रफा शहर के सपोर्ट में उतराए हैं इंस्टाग्राम पर एक ट्रेंड चल रहा है जहां पर All Eyes on Rafa लिखके लोग अपनी स्टोरीज पर शेयर कर रहे हैं भारते टीम के कप्तान रोह शर्मा की वाइफ रितिका ने भी ये पोस्ट डाला हलाकि कुछ देरों बाद ट्रोल होने के बाद उन्हों ने ये पोस्ट डिलीट कर दिया लेकिन अफगानिस्तान के खिलाडी राशिद खान, मुहम्मद नभी, उनके साथ साथ रहमनुला गुर्बाज, यहां तक की जिंबावे के खिलाडी सिकंदर रजा, भारत की टेनिस स्टार सानिया मिर्जा और पाकिस्तान के शाहिन शाह अफरीदी ने भी ये पोस्ट डाल कर लोगों को चेतावनी और जताने की कोशिश की है, कि जो जफा में हो रहा है, वो किसी भी तरह से जायज नहीं है। तो ये युद्ध रुख सकता है, लेकिन दोनों ही ओर से ये युद्ध अभी तक रुखने का नाम नहीं ले रहा, आखिर कब रुखेगा ये युद्ध, क्योंकि इस युद्ध में नुकसान सिर्फ आम नागरिकों का है, और किसी का नहीं है। आप क्या लगता है हमें कॉमेंट करके बताईए तब तक के लिए देखते रहिए वनिले हिंदी